हेलो डियर स्टूडेंट असी प्लास्टू जमादी कावगेरी पुस्तक विच दर्ज कविता ताज महल जो के प्रोफेसर मोहन सिंग जी दी शाह का रचना है बारे पढ़ रहे सी पहला बेटा सिंग से दो पेरें दी व्याख्या कर ली है अते होन नेक्स्ट व्याख्या शुरू करन तो पहला मैं तो आनू इस कविता विच कवी ने जो ब्यान करन दी कोशिश कीती है उस सबंदी संखे पिच जानकारी देवांगी इस कविता दे पहले पाग विच कवी ने ताज महल दी खूबसूर्ती दा वर्नन कीता है अते दूसरे पाग विच सामराजी तानाशा शक्तिया पाव की शाज हाँ द्वारा गरीब मजदूरा दा जो शोशन कीता गया सी उनना दुपर जो जुलम टाया गया सी उसनों ही सा कवी ने हजारा मजदूरा दे जुलम दे अधार दे उसारे गए ताज महल नो सुन्दरता दा नमूना नहीं बलके मनुकता नाल कीता गया तो खा करार कीता है ओके बेटा हुन सब्तों पहला सी पेज नमबर 32 ते जो पहरे असी आज व्याख्य करने उनना रीड करांगे लग टाहना गल वेलना सुतिया लग वेलना गल कलिया लग कलिया गल गंदा सुतिया नीद वले में वलिया शांत सुतिय जमना दे कंडे हरे परे अत्सावे नीद विगुत्ती जलता रानू बन्नी वेच्च कलावे सुतिय पानिया दे वेच सुत्ता ताज महल दास साया जानों जमना हर नवास दे बुकल वेच्च लुकाया एप पर दूर सागरा वन्नी नसन जदों उह लगई नीद टूनेया दे जनतरविच तोर उस्ती बज्जी इते तक बेटा जैसी व्याक्या कम्प्लीट करनी है उन पहला इसे वर्ड मेनिंग डिसकस करांगे जो तुसी अपने बुक्स दे उपर पैंसिल ना लिखने आन पहस्ट वर्ड बेटा टाहना टाहनिया गंदा खुशबुआ नेक्स ट्रेक कंडे किनारे सावे इकसार नेक्स वर्ड विगुत्ती गुआच्ची जालतारा पाणी दीतारा नेक्स वर्ड कलावे गल वक्डी सुप्ता स्थिर नेक्स ट्रेक साया परशावा नेक्स वर्ड बेटा वन्नी वाल टोर चाल लास्ट वर्ड है बज्जी रुक गई होण यस दी व्याख्या शुरू करन तो पहला देखो संकेत लिखना है लग टाहना गल वेलना सुतियां ठीक है तुसी बेटा पहले संकेत हैडिंग देखे और इस दे स्टार्टिंग वाले वर्ड लाने लग टाहना फिर डैश डैश और लास्ट बेटा इस पहरे दे जो लाइन नाने जेवें टोर उस दी बजजी ठीक है इस दे सी लास्ट वर्ड ला लेने है उस दी बजजी और उस तो बार नेक्स्ट बेटा असी व्याख्या दा हैडिंग देना है और ये व्याख्या सी अपनिया कॉपीज दे उपर नोट करनी है ठीक है उन पहले फर्स्ट पहरा देखो लग टाहना गल वेलना सुतिया लग वेलना गल कलिया लग कलिया गल गंदा सुतिया नीद वले में वलिया इनना सत्रा वेच कवी ने ए ब्यान कीता है कि ताज मेहल दे आले द्वाले उग्गे होई रुखा दे टाणिया अपर वेलना चडिया होईया सान अती एही वेलना टाणिया दे गल ला के सुतिया होईया सान ठीक है लग वेलना गल कलिया ते जो वेलना सान इनना दे नाल कई कलिया लगिया होईया सन नेक्स लाइन देखो लग कलिय गल गंदा सुतिया नीद वले में वलियां ते इन्ना कलियां दे विच्चों जो खुश भूवा आ रहें सन वही इस तरह में सूसो रहें सन जेवे नीद दे के रेविच किरिया हुईयां आपस विच राच मेंच के सुतिया हुण ठीक है बिटा नेक्स देखो नेक्स पेरा शांत सुत्ते जमना दे कंडे हरे परे अत्सावे नीद विगुत्ती जलता रानू बन्नी विच कलावे इस तरह चांदनी रात विच जमना नदी दे हरे परे अत्सार कंडे चैंदी नीद सौरे सन अत्सावे इन्ना किनार्या ने जमना नदी दे नीद विच गुवाची होई जलता रानू अपने कलावे विच बन्नेया होया सी अर्थात जमना नदी दे पाणी नू वेहनतों रोक्या होया सी ठीक है बेटा नेक्स पेर देखो सुत्ते पाणिया दे विच सुत्ता ताज महल दा साया जानो जमना हर्नवास दे बुकल विच लुकाया इस तरा जमना नदी दे सुत्ते होई पाणी सुत्ते होई पाणी पाव स्थेर थेरे होई पाणी दे उपर जो ताज मेल दा साया पाव कि पर्शामा पैर या सी ओभी स्थेर सी ते एस सारे द्रिशनू वेख के इस तरह मैं सूसो ओर या सी कि जे में जमना नदी ताज मेल दी सुन्दर ता तो मोही तो ओके उसनू अपनी पाणी दी तारा रूपी बुकल विच लुका के लै जावेगी ठीके? नेक्स पैरा देखो बेटा एपर दूर सागरा वन्नी नसन जदों ओ लगी नीद टूनेया दे जनतर विच तो रोस दी बजजी उनिनना सत्रा मिच कभी ने की ब्यान कीता है? के इस्तरा जदों जमना नदी ताज मेहल नू अपनी बुकल विच लुका के समुन्दर वाल नसन लग दी है, जान लग दी है ता उस समय उस दी चाल वी नीद टूनेया दे जनतर विच बद जान दी है पाव क्यों ताज मेहल दी सुन्दर था तो मोही तो ओके ओत्थे ही ठहर जान दी है ठीक है बेटा? पूने इस तो बाद तुसी इस इनना पैरे दी वियाख्या जदो कर लोगे नेक्स्ट अगे नेक्स्ट पैरा देखो जो साड़ा कविता दा सेकिंड पार्ट शुरू होना है जहें फर्स लाइन है सुत्ते इस चो गिर्द अंदर इत्तो लेके पेज नंबर 32 और नेक्स्ट पेज नंबर 33 लास्ट लाइन बेटा चीक का कुक का ते फर्यादा जा अंबर नुशो है एत्य तक तुसी कविता दे वर्ड मेनिंग प्लान करने हैं ते नाली जो व्याख्या सी अज कर लेए उनू कॉपी जो पर नोट करना है ते पहले जो दो पहरे कीते ओना नुवी चंगी तरह रिवाइज करना है ओके बेटा थैंक्यू